ग्रंथराज। हरे कृष्णा। श्रीमद् भागवतम पंचम स्कंद अध्याय ग्यारह। हम रहूगण और जड़ भरत के बीच का संवाद पढ़ रहे हैं। रहूगण ने अपने प्रश्न समाप्त किए और महाराज जड़ भरत उत्तर दे रहे हैं। जड़ भरत पहले तो उन्हें थोड़ा सा डांटते हैं, जैसे भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को डांटा था कि आप बड़े विद्वान जैसी बातें कर रहे हो, लेकिन ये बातें वास्तव में मूर्ख जैसी हैं। और फिर उन्होंने समझाया किस प्रकार अगर कोई व्यक्ति केवल कर्मकांड में भी इंद्रिय तृप्ति का ही स्वप्न देखे तो बड़ा मूर्ख है। श्लोक संख्या तीन से आगे पढ़ेंगे। न तस्य तत्त्वग्रहणाय साक्षात् वरीयसीरपि वाचा समासन्। स्वप्ने निरुक्त्या गृहमेधि सौख्यं न यस्य हेयानुमितं स्वयं स्यात्। मोनिका माता जी।
स्वप्न मनुष्य को स्वतः झूठा और व्यर्थ लगने लगता है। इसी प्रकार उसे इस लोक में अथवा स्वर्ग में, इसी जीवन में अथवा अगले जन्म में भौतिक सुख की कामना तुच्छ प्रतीत होने लगती है। जब उसे इसका बोध हो जाता है तो श्रेष्ठ साधन होने पर भी वेद सत्य का प्रत्यक्ष ज्ञान कराने में अप्राप्त लगने लगते हैं।
तो जो मनुष्य को पता है कि मैं ये स्वप्न देख रहा हूं, वो स्वप्न को गंभीरता से नहीं लेते। कई बार हमारे साथ होता है, हम लोग कोई भयानक चीज स्वप्न में देख लेते हैं और जब एकदम से झटपटा के आंख खुलती है तो हमें शांति मिलती है, अरे अच्छा सपना ही था, वास्तव में ऐसा नहीं हुआ। उसी प्रकार से जो व्यक्ति को पता है कि ये तो शाश्वत जगत है ही नहीं, ये शरीर भी शाश्वत नहीं है, तो ये एक स्वप्न जैसा जो कार्य चल रहा है इसको मैं गंभीरता से क्यों लूं? ऐसे मनुष्य के लिए फिर वेदों में बताई गई जो कर्मकांड वस्तुएं हैं, जो इंद्र तृप्ति के साधन हैं, वो सब तुच्छ हो जाते हैं। वास्तव में वेद शब्द का अर्थ है ज्ञान, और ये ज्ञान दो प्रकार का होता है, भौतिक और परमार्थिक, आध्यात्मिक। तो वेदों में दोनों प्रकार की बातें हैं। एक, कैसे इस जगत में इंद्र तृप्ति करना है, ये भी वेद में बताया है, और दूसरा, वेदों के लक्ष्य भगवान श्री कृष्ण को कैसे प्राप्त करना है, ये भी बताया है। तो जो लोग ये समझ जाते हैं कि भौतिक संसार स्वप्न जैसा है, वास्तव में वेदों के उस प्रकार कर्मकांडीय जो प्रलोभन है उनसे वो प्रभावित नहीं होते। जय माता जी।
तात्पर्य श्रीमद् भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश दिया कि वह भौतिक प्रकृति के तीन गुणों से प्रेरित भौतिक कार्यकलापों से परे हो जाए। त्रिगुण विषया वेदा निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन। वैदिक अध्ययन का उद्देश्य भौतिक प्रकृति के तीन गुणों के विषयों, कार्यों का लंघन कर जाना है। निस्संदेह इस भौतिक संसार में सत्वगुण को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है और सत्वगुण पद प्राप्त होने पर मनुष्य स्वर्ग को जा सकता है, किंतु यह कोई सिद्धि नहीं है। मनुष्य को तो यह निष्कर्ष तक पहुंच जाना चाहिए कि सतोगुण पद भी उत्तम नहीं है। स्वप्न में भले ही कोई यह देखे कि वह राजा बन गया है, उसके स्त्री संतान इत्यादि हैं, किंतु स्वप्न के अंत में वह इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि यह सब झूठा है। इसी प्रकार आत्ममोक्ष चाहने वाले पुरुष के लिए समस्त भौतिक सुख अवांछनीय है। जब तक मनुष्य इस निष्कर्ष तक नहीं पहुंच जाता कि किसी भी प्रकार के भौतिक सुख से उसे कुछ सरोकार नहीं, तब तक उसे तत्वज्ञान अर्थात परम सत्य का ज्ञान नहीं हो सकता। सभी कर्मी, ज्ञानी तथा योगी एक न एक भौतिक उन्नति चाहते हैं। कर्मी थोड़ा शारीरिक सुविधा के लिए दिन रात कार्य करते रहते हैं, जबकि ज्ञानी जन यही चिंतन करते रहते हैं कि कर्म के बंधन से वे किस प्रकार छूटे और ब्रह्म तेज में मिल जाएं। योगी जन भौतिक सिद्धि और जादुई शक्ति प्राप्त करने के पीछे पड़े रहते हैं। ये सभी लोग भौतिक दृष्टि से पूर्ण बनने का प्रयत्न करते हैं, किंतु भक्त अत्यंत सरलता पूर्वक भक्ति के निर्गुण पद को प्राप्त होता है। फलतः भक्त के लिए कर्म, ज्ञान तथा योग के फल तुच्छ हैं। इसीलिए केवल भक्त ही तत्व ज्ञान के स्तर को प्राप्त होता है, अन्य और कोई नहीं। निसंदेह ज्ञानी का पद कर्मी से श्रेष्ठ है, किंतु यह पद भी अपर्याप्त है। ज्ञानी को वास्तव में मुक्त होना चाहिए और मुक्ति के पश्चात ही वह भक्ति कर सकता है। मद भक्तिम लभते पराम।
तो केवल बुरे सपनों की बात नहीं है, अच्छे सपने भी तो समय का अपव्यय है। कई बार लोग अच्छा सपना देखते हैं और कोई उठा देता है तो बड़ा नाराज हो जाते हैं, अरे हम इतना अच्छा सपना देख रहे थे, हमको उठा क्यों दिया। लेकिन वास्तव में सपना तो सपना ही है, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, सपने का कोई अर्थ नहीं है वास्तविकता में। उसी प्रकार से भौतिक जगत में तमोगुण का जीवन हो, रजोगुण का जीवन हो, सतोगुण का जीवन हो, है तो सभी बंधन का कारण। तो व्यक्ति को परमार्थिक उपलब्धि कैसे होनी है, कैसे वो अपने पंचम पुरुषार्थ कृष्ण प्रेम तक पहुंचे, ये चिंतन करना चाहिए, ना कि भौतिक संसार में कैसे अच्छा बुरा रहे ये चिंतन करना चाहिए। तो तीन गुणों से मुक्त होना ये भक्त का उद्देश्य होना चाहिए। यावन्मनो राजस राजसा पुरस्य पुरसस्य सत्वेन वा तमसा वानुरुद्धं चेतोभिराकूतिभिरातनोति निरंकुशं कुशलं चेतरं वा। नीतू माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी। जब तक जीवात्मा का मन तीन गुणों सतो रजो तथा तमोगुण से दूषित रहता है, तब तक वह स्वच्छंद अनियंत्रित हाथी के समान रहता है। वह इंद्रियों का उपयोग करके शुभ तथा अशुभ कर्मों के क्षेत्र को केवल ब्रह्मातर बनाता है। परिणाम यह निकलता है कि जीवात्मा इस संसार में भौतिक कर्मों के कारण मात्र सुख तथा दुख का अनुभव करता है। हरे कृष्णा प्रभु।
हम्म। इस प्रकार हम लोग कई न्यूज़ में भी देखे होंगे, जब हाथी अनियंत्रित अनियंत्रित रहता है तो वो बड़ा उत्पात मचाता है, और जब वही हाथी नियंत्रण में रहता है तो बड़े बड़े काम करने में मदद कर देता है। जो बोझ छोटे मोटे जानवर नहीं उठा पाते, हाथी टनों टन उठा लेता है। तो उसी प्रकार से तीन गुणों से आच्छादित, तीन गुणों से दूषित जीवात्मा अनियंत्रित हाथी के समान बताई गई है, क्योंकि उसकी इंद्रियों का उपयोग वो भौतिक क्षेत्र में करेगा और जितना ज्यादा भौतिक क्षेत्र में करेगा उतना ही ज्यादा बंधन में पड़ता चला जाएगा। इस भौतिक संसार में दुख भी कष्टप्रद है, सुख भी कष्टप्रद है। कई बार तो हमारे आचार्य समझाते हैं कि वास्तव में ये भौतिक संसार में सुख ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि दुख में तो कई बार ऐसा चिंतन आ सकता है कि अरे ये भौतिक संसार से हम कब छूटें, कब भगवान के धाम जाएं, कब भक्ति अच्छे से करें। लेकिन सुख ज्यादा खतरनाक है ये भौतिक संसार में, क्योंकि तथाकथित सुख जब मिलता है व्यक्ति को लगने लगता है अरे अच्छा ही तो है, भगवत धाम जाने की जरूरत क्या है, या भौतिक संसार में भी तो अच्छा है। ये और बड़ी समस्या है। रागिनी प्रिय माता जी,
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम। श्री चैतन्य चरितामृत में बताया गया है कि भौतिक शुभ तथा अशुभ कर्म दोनों ही भक्ति के सिद्धांतों के विरुद्ध हैं। भक्ति का अर्थ है मुक्ति, भौतिक बंधन से छुटकारा, किंतु शुभ तथा अशुभ कर्मों से इस भौतिक संसार में उलझे रहना पड़ता है। यदि वेदों में वर्णित शुभ अशुभ कर्मों के प्रति मन आकृष्ट हो जाता है तो मनुष्य सदैव अंधकार में रहता है, उसे परम पद कभी नहीं प्राप्त हो पाता। चेतना को तमोगुण से रजोगुण अथवा रजोगुण को तमोगुण में बदलते रहने से समस्या का समाधान नहीं होता। जैसा कि श्रीमद् भागवत गीता चौदह पॉइंट ट्वेंटी सिक्स में बताया गया है कि सा गुणान समितान एतान ब्रह्मा भुआय कल्पते। मनुष्य को दिव्य पद पर पहुंचना होता है, अन्यथा जीवन का उद्देश्य कभी पूरा नहीं हो सकता। हरे कृष्ण प्रभु।
जैसे एक उदाहरण दिया जाता है, मान लीजिए किसी के कंधे पर बहुत बोझ रखा हुआ है, चालीस किलो पैंतीस किलो बोझ रखा हुआ है, वो बड़ा थक गया है। अब अपने कंधे से उठा करके वो बोझ अपने सिर पे रख ले तो क्या उसका भार कम हो जाएगा? हो सकता है उसके कंधे को थोड़ा आराम मिले, लेकिन वही बोझ अब उसके सिर पे आ गया। फिर थोड़ी देर चलेगा, फिर थक जाएगा, फिर अपने सिर से उठा करके दूसरे कंधे पे रख लेगा। तो बात घूम फिर के वही है, जीवात्मा तो बंधन में ही है। जिस प्रकार सत्वगुण से तमोगुण, तमोगुण से रजोगुण थोड़ा थोड़ा बदलाव करके उसको लगता है कि अरे मेरा जीवन अच्छा चल रहा है, नहीं, जब तक ये बोझ को कंधा हो, सिर हो, पूर्ण रूप से त्याग नहीं देगा, तब तक वो बोझ खुद ही उठा रहा है, चाहे कंधे के माध्यम से चाहे सिर के माध्यम से। उसी प्रकार से जब तक भगवत भक्ति में पूर्ण रूप से निमग्न नहीं होगा, तीनों गुणों के प्रभाव से नहीं छूटेगा, तब तक ये भौतिक संसार का कष्ट उसको किसी न किसी रूप से मिलने ही वाला है। सा वासनात्मा विषयोपरक्तो गुण प्रवाहो वृक्तास षडस षडास्तमा बिभ्रत् पृथन्नामभिरूपभेदम् अंतर्बहिष्ट्वं च पुरैस्तनोति। कमल सिंह प्रभु।
हरे कृष्ण प्रभु, दंडवत प्रणाम। शुभ तथा अशुभ कर्मों की आकांक्षा में लीन रहने के कारण मन स्वभावतः काम तथा क्रोध के विकारों से ग्रस्त होता रहता है। इस प्रकार वह भौतिक इंद्रिय सुख के प्रति आकृष्ट होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि मन सतोगुण, रजोगुण तथा तमोगुण से संचालित होता है। ग्यारह इंद्रियों तथा पांच तत्वों, इन सब सोलह कलाओं में से मन प्रधान है। अतः मन के ही कारण विभिन्न देवताओं, मनुष्यों, पशुओं तथा पक्षियों के शरीरों में जन्म लेना पड़ता है। उच्च या निम्न पद पर स्थित होने के अनुसार ही मन उच्च या निम्न भौतिक देह का अंगीकार करता है। हरे कृष्ण प्रभु।
इस प्रकार मन तीन गुणों के प्रभाव से अलग-अलग वस्तुओं के प्रति आकृष्ट होता है और यही मन की गति के अनुसार इंद्रियां काम करती हैं। ग्यारह इंद्रियां अर्थात पांच कर्मेंद्रियां, पांच ज्ञानेंद्रियां और मन, ग्यारह इंद्रियां बताई गई हैं। ये वस्तुओं के प्रति आकर्षण मन की इच्छाओं के कारण होता है। अर्चना माता जी।
तात्पर्य चौरासी लाख योनियों में देहांतरण का कारण विशेष भौतिक गुणों से मन का दूषित होना है। मन के ही कारण आत्मा को शुभ तथा अशुभ कर्म करने पड़ते हैं। इस भौतिक अस्तित्व में बने रहना भौतिक प्रकृति की तरंगों के समान है। इस संबंध में श्रील भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं, माया र वशे याक्ष भेसे खाक्ष हाबू डूबो भाई। मेरे भाई, आत्मा माया के अधीन है और तुम उसकी तरंगों में बह रहे हो। श्रीमद् भगवत गीता 3.27 में भी इसकी पुष्टि हुई है। प्रकृति क्रियमाणानि गुणैः कर्माणि सर्वशः अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता अहमिति मन्यते। संपूर्ण कर्म वास्तव में भौतिक प्रकृति के गुणों से संपन्न होते हैं, परंतु गुणों से उत्पन्न अहंकार द्वारा मोहित जीवात्मा अपने आप को कर्ता मान बैठता है।
भौतिक अस्तित्व संसार का अर्थ है भौतिक प्रकृति द्वारा पूर्ण नियंत्रण प्रकृति के आदेशों को अंगीकार करने वाला केंद्र मन ही है। इस प्रकार जीवात्मा कल्प कल्पांतर तक विभिन्न देह धारण करता रहता है। कृष्ण भूली सेई जीव अनादि बहिर्मुख, अतएव माया तारे देह देह संसार दुख। श्री चैतन्य चरितामृत। जीवात्मा द्वारा भगवान श्री कृष्ण के विस्मरण से ही वह भौतिक प्रकृति के नियमों से बंध जाता है।
तो ये मन की इच्छाओं के अंतर्गत चौरासी लाख योनियों में भ्रमण जीव का चलता रहता है। इसलिए भगवत गीता में अनेक अनेक स्थान पे भगवान मन को ही उनमें स्थित करने का आदेश देते हैं। शरीर तो स्थित हो जाता है, शारीरिक क्रियाएं आप देखिए, हमने भी अपने दादी दादा को इत्यादि को सबको देखा है। मंदिर जाने का नियम इतना अच्छा रहता था उनका, बारिश हो, धूप हो, गर्मी हो, बरसात हो, किसी भी स्थिति में मंदिर जाते थे। पुराने लोग अभी भी जाते हैं। मंदिर जाने का अभ्यास उनका रहेगा, सुबह उठने का अभ्यास रहेगा, पूजा करने का अभ्यास रहेगा। तो शारीरिक अभ्यास तो बहुत लोगों का हो जाता है, लेकिन मन कितना भगवान में लगा है ये प्रश्न है। मन भगवान में लगना बड़ा मुश्किल है। तो जब हमारे मन को हम भगवान में नियोजित करते हैं, मन को अपने नाम जप में, भागवत पाठ में, हरि कथा श्रवण में मन लगने लगता है, तब जाकर के हमारी आध्यात्मिक उन्नति शुरू होती है। तो ये मन को हमको संयमित करना बड़ा आवश्यक होता है। दुखम सुखम व्यतिरिक्तम च तीव्रम कालोपपन्नम फलम आवयन्ति आलिंग्य माया रचितांतरात्मा स्वदेहिनं संसृति चक्रकूटः। मृणालिनी माता जी।
जी प्रभु। सांसारिक मन जीव की आत्मा को आच्छादित करके उसे विभिन्न योनियों में ले जाता है, इसे संस्कृति कहते हैं। मन के ही कारण जीवात्मा को भौतिक दुख तथा सुख का बोध होता है। इस प्रकार से मोहग्रस्त ये शुभ तथा अशुभ विषयों तथा उनके कर्म को उत्पन्न करता है। इस प्रकार आत्मा बद्ध हो जाता है। हरे कृष्ण।
संस्कृति मतलब है क्रम। जैसे मानो कोई अंधा व्यक्ति को एक सूखे कुएं में डाल दिया जाए और उस सूखे कुएं से निकलने का एकमात्र निकास हो, अब वो अंधा व्यक्ति कैसे दीवार टटोर टटोर के उस कुएं में निकलने का स्थान ढूंढेगा, गोल गोल घूमता ही रहेगा, वह स्थान संस्कृति बन जाता है। संस्कृति घोरा, घूमते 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 भौतिक संसार के कर्म बंधन में एक्शन रिएक्शन, ये सारी स्थिति संस्कृति कहलाती है। तो मन कोई इच्छा करता है, उसको पूरा करने के लिए जीवात्मा कर्म करता है। कर्म फल से दो वस्तुएँ आती हैं, एक तो उस कर्म का फल मिलने वाला है और दूसरा ऐसे संस्कार जीवात्मा को मिल जाते हैं, फिर वो पुनः कर्म करता है और ऐसे कर्म बंधन में फंसते फंसते शुभ अशुभ विषयों के प्रति उसकी आसक्ति चलती चली जाती है और अनादिकाल के लिए जीव बद्ध हो जाता है। तो इस तरह इसको बोलते चेन रिएक्शन। एक बार शुरू होगा, बस वो कर्म की गति अनंत अनंत काल तक चलती चली जाएगी। अर्जुन प्रभु।
तात्पर्य, इस जगत में भौतिक कार्यकलाप भौतिक प्रकृति के वशीभूत होकर सुख तथा दुख को उत्पन्न करते हैं। जीवात्मा मोहग्रस्त होकर विभिन्न उपाधियों के अंतर्गत अनवरत बद्ध जीवन बिताता रहता है। ऐसे जीवात्मा नित्य बद्ध कहे जाते हैं। कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि मन ही बद्ध जीवन के लिए उत्तरदायी होता है। इसीलिए समस्त योग क्रियाएं मन तथा इंद्रियों को नियंत्रित करने के लिए होती है। यदि मन वश में हो जाता है तो इंद्रियां स्वयमेव नियंत्रित रहती है और इस प्रकार आत्मा शुभ तथा अशुभ कर्मों के फल से बच जाता है। यदि मन भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों में अनुरक्त रहे, स वै मनः कृष्ण पदार विंदयो, तो इंद्रियां स्वतः ईश्वर की सेवा में लग जाती है। जब मन तथा इंद्रियां भक्ति में लग जाती है तो जीवात्मा सहज ही कृष्ण भक्त बन जाता है। जब कोई मनुष्य निरंतर भगवान श्री कृष्ण का ध्यान धरता है तो वह पूर्ण योगी बन जाता है, जिसकी पुष्टि श्रीमद् भगवद गीता में की गई है। योगी नाम अपि सर्वेषां मदगते मदगतेन अंतरात्मना। यह अंतरात्मा यह अंतरात्मा ही मन है जो भौतिक प्रकृति के द्वारा बंधा हुआ है, जैसा कि यहाँ कहा गया है, मयारचित अंतरात्मा स्वदेहिनम संसति चक्रकूटः। मन सर्वाधिक शक्तिमान होने के कारण जीवात्मा को ढका ओढ़ा करके उसे भवसागर की तरंगों में ला पटकता है।
तो भौतिक समाज या माया का जो समाज है वो हमें हमेशा बोलेगा जो मन में आए वो करो। और आध्यात्मिक संसार में जो हम पैर रखेंगे, सर्वप्रथम शिक्षा है अपने मन को वश में करो। दोनों अलग अलग हैं, एक पूर्व है एक पश्चिम है। भौतिक संसार हमेशा ये सिखाएगा जो मन में आए वो करो। क्यों? क्योंकि उसी कारण से तो हम यहाँ बने रहेंगे। माया का ये कार्य ही है कि जीवात्मा जो गंभीर नहीं है भौतिक संसार में पड़ी रहे। तो मन उसका एक मुख्य केंद्र है। आध्यात्मिक संसार में सर्वप्रथम शिक्षा ये होती है मन को संयमित करें। तो कई बार भक्ति करने की इच्छा नहीं होगी, कई बार जप करने की इच्छा नहीं होगी, कई बार भागवत पढ़ने की इच्छा नहीं होगी, सेवा करने की इच्छा नहीं होगी, कुछ इच्छा नहीं होगी, तब भी हमको मन को संयमित करके अपनी नियम पूर्वक अपनी साधना अपनी सेवा को संचालित करना है। ये बड़ा आवश्यक है।
कई बार भक्त इस तरह बात करते हैं कि अरे आ, हमारा मन नहीं हो रहा है, ये हमारा उत्साह नहीं है, फिर भी पुश करना चाहिए, फिर भी मन को संयमित करके अपनी भक्ति को सुचारू रखना चाहिए, क्योंकि यही आध्यात्मिक मार्ग में बढ़ने के लिए बड़ा आवश्यक है, मन को संयमित करना। तावानयं व्यवहर सदा वै क्षेत्रज्ञ सक्ष्यो भवति स्थूल सूक्ष्म तस्मान् मनोलिंगमदो वदन्ति गुणा गुणत्वस्य परावरस्य। शोभा माता जी।
हरे मन जीवात्मा को इस भौतिक जगत में विभिन्न योनियों में घुमाता रहता है, जिससे जीवात्मा को मनुष्यों, देवताओं, स्थूल कृश मनुष्यों इत्यादि विविध रूपों का लौकिक अनुभव होता है। विद्वानों का कथन है कि देह का रूपायन, बंधन तथा मुक्ति का कारण मन ही है। हरे कृष्णा।
रघुवीर प्रभु तात्पर्य।
हरे कृष्ण। तात्पर्य, जिस प्रकार मन बंधन का कारण स्वरूप बनता है, उसी प्रकार मुक्ति का भी कारण स्वरूप यही बन सकता है। मन को यहाँ पर यहाँ पर अवर कहा गया है। पर का अर्थ है दिव्य तथा अवर का अर्थ है भौतिक। जब मन ईश्वर की सेवा में अनुरक्त रहता है तो सवै मन कृष्ण पदारविंदयो, तो इसे इस पर अर्थात दिव्य कहते हैं। किंतु जब इंद्रिय तृप्ति में व्यस्त रहता है तो इसे अवर या भौतिक कहते हैं। पर इस समय बद्ध अवस्था में हमारा मन पूर्णतया इंद्रिय तृप्ति में लगा हुआ है, किंतु भक्ति के द्वारा उसे शुद्ध करके आदि कृष्ण भावनामृत में लगाया लाया जा सकता है। हमने प्राय अम्बरीश महाराज का दृष्टांत दिया है। सवै मन सवै मन कृष्ण पदार विंदयो वचांसी वैकुंठ गुणानुवर्णने। कृष्ण भावनामृत में मन पर नियंत्रक आवश्यक है। जीभ का उपयोग कृष्ण के संदेश को प्रसारित करने और ईश्वर का गुणगान करने अथवा कृष्ण का प्रसाद प्राप्त करने में किया जा सकता है। सेवन मुखे ही जिह्वादो। जब मनुष्य का जीभ का उपयोग ईश्वर की सेवा में करता है तो अन्य इंद्रिय शुद्ध हो सकती है, जैसा कि नारद पंचरात्र में कहा गया है, सर्वोपाधि विनिर्मुक्त तत्परत्वेन निर्मलम। मन तथा इंद्रियों के शुद्ध हो जाने पर मनुष्य का संपूर्ण अस्तित्व शुद्ध हो जाता है तथा उसकी सारी उपाधियां शुद्ध हो जाती है। तब मनुष्य अपने को मनुष्य, देवता, कुत्ता, बिल्ली, हिंदू, मुसलमान इत्यादि कुछ भी नहीं मानता। मन तथा इंद्रियों के शुद्ध होने पर होने और कृष्ण की सेवा में पूर्णतया अर्पित होने पर मुक्ति मिल सकती है और मनुष्य भगवान के धाम को वापस जा सकता है।
कई बार ये उदाहरण प्रभुपाद ने दिया है दूध का, कि कई बार जिनको दूध नहीं पचता, दूध से कोई अपच हो जाती है, उनको दूध से बने दही को ही दे करके उपचार किया जाता है। तो एक ही वस्तु है दूध, दूध की बनी मिठाइयां, दूध का बना दही, मिठाइयों से अपच हो सकती है, दही से वही अपच सुधर भी जाती है। उसी प्रकार से मन बंधन का कारण तो है, लेकिन वही मन जब भगवान के चरणों में लगता है, भक्तों के चरणों में लगता है, सेवा में लगता है, तभी वही मन से मुक्ति का कारण भी बनता है, वही मन भगवत धाम ले जाने का भी कारण बनता है। इसलिए मन को भगवान की सेवा में लगाना चाहिए। हम जब युवाओं को प्रचार करते हैं तो हम लोग कॉलेज में ऐसे लड़के को ढूंढते हैं जो एकदम नेता टाइप हो, जिसकी सब बात सुनते हो, और उसको प्रचार करते हैं पहले। क्यों? क्योंकि अगर वो भक्त बन जाएगा तो वो बाकी लड़कों को अपने आप खींच करके ले आता है। उसी प्रकार से मन जो है इंद्रियों का राजा है। मन को अगर भगवान की सेवा में लगा देंगे, मन अपने आप आंखों को बोलेगा नहीं भागवत पढ़ो, भगवान का दर्शन करो। मन अपने आप जिह्वा को बोलेगा नहीं प्रसाद छोड़ के और कुछ नहीं लेना। मन अपने आप हर इंद्रियों को ये आदेश देगा कि भगवान की भक्ति किए बिना बाकी कोई चीज करने की तुमको आवश्यकता नहीं है। गुणानुरक्तम व्यसनाय जंतो क्षेमाय नैगुणयमथो मनः स्यात् यथा प्रदीपो धृतवर्तिमश्नम शिखा सधूमा भजति अन्यदा स्वं पदं तथा गुणकर्मानुबद्धं वृत्तिर्मनःश्रायते अन्यत्र तत्त्वम्। मीनू माता जी।
जब जीव आत्मा का मन सांसारिक इंद्रिय तृप्ति में लीन हो जाता है तो जीवन बंधन तथा सांसारिक कष्ट प्राप्त होते हैं, किंतु जब वह उनसे अनासक्त हो जाता है तो वह मुक्ति का कारण बनता है। जब दीपक की बत्ती में ठीक ठीक लौ नहीं उठती तो दीपक पर कालिक लग जाती है, किंतु घी से भरा होने पर वह ठीक से जलता है और तीव्र प्रकाश निकलता है। इसी प्रकार जब मन इंद्रिय तृप्ति में संलग्न रहता है तो इससे कष्ट प्राप्त होते हैं। जब वह उनसे विरक्त हो जाता है तो कृष्ण भावनामृत का आदि प्रकाश निकलने लगता है।
तो जब दीपक एकदम घी खत्म हो जाता है एकदम अंत में, तो जब जलता है बिना घी के बत्ती इत्यादि पूरा काला पड़ जाता है। लेकिन जब तक उसमें घी रहता है लौ प्रकाशमान रहती है, दीप भी साफ सुथरा रहता है। उसी प्रकार से जब तक प्रकाश रहेगा ज्ञान का, भक्ति का, तब तक जीवन में कोई कष्ट नहीं रहने वाला है। लेकिन मन जब तक आसक्त रहेगा, भौतिक विषयों में रहेगा, अंधकार में रहने के प्रयास करेगा, तब तक जीवन में कष्ट रहेंगे। मंजू माता जी।
तात्पर्य, अतः यह निष्कर्ष निकलता है कि मन ही इस जीवन की मुक्ति का कारण है। मन के मन के ही कारण प्रत्येक प्राणी कष्ट उठाता रहता है। अतः यह आवश्यक है कि मन को ठीक से प्रशिक्षण किया जाए या भौतिक आसक्ति से इसे विलंब करके ईश्वर की सेवा में लगाया जाए। उसे ही आध्यात्मिक आध्यात्मिक वृत्ति कहते हैं। इससे पुष्टि श्री भगवत गीता में इस प्रकार हुई है। माम च यो अभिचारणे भक्ति योगेन सेवते सा गुणान समतीते तन्या भूता ब्रह्म भूत्याय कल्पते। जो पूर्ण रूप से मेरी भक्तिमय सेवा में लगा हुआ है और किसी भी स्थिति में उससे गिरता नहीं, वह तत्काल भौतिक प्रगति के गुणों को लांग कर लांग करके ब्रह्म स्तर पर पहुँच जाता है। हमें अपने मन में पूर्णतः कृष्ण भावना भवित कार्यों में लगाना चाहिए, तब यह हमारे लिए मुक्ति का और परम धाम वापस जाने का कारण बन जाएगा। किंतु यदि हम मन को इंद्र तृप्ति के लिए भौतिक क्रियाकलापों में लगाए रखें तो यह आवृत बंधन का कारण बनेगा और हमें इस भौतिक जगत में विविध देह धारण करने के लिए और अपने विविध कार्यों को फल भोगते रहने के लिए बाध्य करेगा। हरे कृष्णा।
इसलिए मन का भगवत भक्ति में लगना बड़ा आवश्यक है। और ये एक दिन में नहीं होगा, ये प्रयास से होगा। जैसे हम छोटे बच्चे को कोई भी अच्छी आदत सिखाते हैं, समय लगता है। उसी प्रकार से मन एक छोटे बच्चे के समान है, जो बहुत समय से अपनी आदतों को बिगाड़ चुका है। अब उसको सुधारने में थोड़ा प्रयास, थोड़ा परिश्रम स्वाभाविक है। एका एकादशासन मनसो हि वृत्त्या आकूतया पंचधियोऽभिमानः। मात्राणि कर्माणि पुरं च तासां वदन्ति हैकादश वीरभूमिः। प्रतिभा माता जी।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम। पाँच कर्मेंद्रियाँ हैं तथा पाँच ज्ञानेन्द्रिय, इसके साथ ही मिथ्या अहंकार भी है। इस प्रकार मन की ग्यारह प्रकार की व्यक्ति है। वे वीर इंद्रियों के विषय में यथा शब्द और स्पर्श, काली कर्म यथा माल्य त्याग तथा विभिन्न प्रकार के देह समान मैत्री तथा व्यक्तिगत, इन सबको पंडित जन मन के कार्य क्षेत्र के अंतर्गत मानते हैं। हरे कृष्ण।
तो बाहर से दिख रहा है कि हाथ कार्य कर रहे हैं, बाहर से दिख रहा है कि पैर चल रहे हैं, बाहर से दिख रहा है कि नासिका कार्य कर रही है, बाहर से दिख रहा है कि आँखें देख रही हैं, लेकिन वास्तव में मन जितना चाहेगा उतना ही कार्य ये इंद्रियाँ करती हैं। इंद्रियाँ थक भी जाएँ तो मन ज़बरदस्ती काम कराता है, और कई बार इंद्रियों में बड़ी शक्ति हो, मन नहीं हो तो कोई इंद्रिय कार्य नहीं करेगी। जैसे कई बार लोग बड़े हट्टे कट्टे स्वस्थ रहते हैं, फिर मन नहीं करता है तो मंदिर नहीं आते हैं, मन नहीं करता है तो कोई श्रवण वगैरह सब बंद कर देते हैं। शारीरिक रूप से ठीक है, मन बीमार है।
तो वास्तव में मन की बीमारी को दूर करना है, शरीर को स्वस्थ, शरीर तो स्वस्थ ही है, मन ज़्यादा बीमार है। तो इस तरह मन जब स्वस्थ रहेगा, मन जब कृष्ण चेतना में निमग्न रहेगा, सारी इंद्रियों से अपने आप काम करा लेगा। अक्रूर प्रभु,
तात्पर्य, मन पाँच ज्ञानेन्द्रियों तथा पाँच कर्मेंद्रियों का नियामक है। प्रत्येक इंद्रिय का अपना कार्य क्षेत्र विषय होता है। प्रत्येक दशा में मन ही स्वामी या नियामक है। मिथ्या अहंकारवश मनुष्य अपने आप को शरीर मानने लगता है और यह मेरा शरीर, मेरा घर, मेरा परिवार, मेरा समाज, मेरा राष्ट्र इत्यादि के रूप में सोचता रहता है। यह झूठी उपाधियाँ मिथ्या अहंकार के विस्तार के कारण मनुष्य अपने आप को यह या वह सोचता है और इस प्रकार जीवात्मा भौतिक अस्तित्व में उलझ जाता है। हरे कृष्ण। धन्यवाद।
एक और श्लोक पढ़ेंगे। गंधाकृति स्पर्श रस श्रवांसी विसर्गरति अरति अभिजल्प शिल्पः एकादशं स्वीकरणं ममेति संयामहं द्वादशमेक आहु। रेखा माता जी
शब्द, स्पर्श, रूप, स्वाद, रस तथा गंध ये पाँच ज्ञानेंद्रियों के व्यापार हैं। भाषण, स्पर्श, संचलन, मल त्याग तथा संभोग ये कर्मेंद्रियों के कार्य हैं। इसके अतिरिक्त एक अन्य धारणा है जिसके अंतर्गत मनुष्य सोचता है कि यह मेरा शरीर है, यह मेरा समाज है, यह मेरा परिवार है, यह मेरा राष्ट्र है। यह ग्यारहवां व्यापार मन का है और मिथ्या अहंकार कहलाता है। कुछ दार्शनिकों के अनुसार यह बारहवां व्यापार है और इसका कार्य क्षेत्र शरीर है। तात्पर्य पढ़ो।
इस प्रकार यहाँ पर हम देख रहे हैं ज्ञानेंद्रियों के कार्य, जैसे कि त्वचा का जो क्रिया है स्पर्श करना, मुख का जो क्रिया है बोलना, आँखों का जो क्रिया है दर्शन करना, जिह्वा का जो क्रिया है स्वाद लेना, और नासिका की क्रिया गंध, सुगंध लेना। तो इस प्रकार से ज्ञानेंद्रियों की क्रियाएँ, कर्मेंद्रियों की क्रियाएँ जो हम पिछले श्लोक में भी देख रहे थे, और मिथ्या अहंकार की क्रिया कि मैं कौन हूँ, कैसा हूँ, ये सब संचालित करने का सॉफ्टवेयर है हमारा मन। तो ये मन को हमारा मुख्य इंद्रिय बोला जाता है, इंद्रियों का राजा बोला जाता है। मुख्य गोपी माता जी।
ग्यारह विषयों के लिए <clears throat> व्यापार भिन्न भिन्न उत्पादन है। नाक से हम सूंघते हैं, आंखों से हम देखते हैं, कानों से सुनते हैं और इस प्रकार हम ज्ञान संचित करते हैं। इसी तरह हाथ, पांव, लिंग, गुदा, मुख आदि कर्मेंद्रियां हैं। जब मिथ्या अहंकार का विस्तार होता है तो मनुष्य सोचता है यह मेरा शरीर, परिवार, समाज, देश है। हरे कृष्णा।
इस प्रकार मिथ्या अहंकार के वशीभूत जीवात्मा अपनी इंद्रियों का ज्यादा से ज्यादा शोषण करना चाहता है, मन से ज्यादा से ज्यादा इंद्रिय तृप्ति करना चाहता है और इसी प्रकार उसके भौतिक संसार का क्रम चलता रहता है। लेकिन आगे जड़ भरत समझाएंगे किस प्रकार ये सारी क्रियाएं वास्तव में भगवान की इच्छा से संचालित होती हैं। अगर हम भगवान को अपना आश्रय बनाएं, भगवान को अपना ध्येय बनाएं, भगवान को अपना लक्ष्य बनाएं, अपना सेवा का पूर्ण रूप से अर्पित भगवान के चरण कमलों में करें, तो फिर ये सारी इंद्रियां सुचारू रूप से सही दिशा में काम करती हैं और उसी प्रकार से व्यक्ति अपनी मुक्ति पथ पर अग्रसर होता है। तो ये सारी शिक्षाएं आगे हम पढ़ेंगे। आप देखिए, देखने में जड़ भरत कितने एक अशिक्षित व्यक्ति जैसे, मूक बधिर व्यक्ति जैसे दिख रहे थे, लेकिन जब प्रवचन देना शुरू कर रहे हैं तो बड़ा ज्ञानियों जैसा प्रवचन दे रहे हैं, महाज्ञानी प्रवचन दे रहे हैं। तो इससे पता पड़ता है साधुओं की जो परख होती है, साधुओं की जो पहचान होती है, उनके उपदेशों से होती है। केवल बाह्य दृष्टि से साधु को कभी जज नहीं करना चाहिए, उनको कभी भी देखना नहीं चाहिए। हरे कृष्ण। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय। किसी का कोई प्रश्न है? यस, मनीषा माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। आ, प्रभु जी जैसे कि आ, बोलते हैं कि हमें अपने गुरु की शरणा शरणागति होनी चाहिए, गुरु को सरेंडर करना चाहिए, तो तो गुरु को करना चाहिए या प्रभुपाद जी को? कई बार ऐसा लगता है प्रभुपाद जी को ज्यादा शरणागत हो रहे हैं और कई बार ऐसा लगता है गुरु, तो समझ में नहीं आता दोनों में से किसको ज्यादा।
गुरु का अर्थ ही है श्रील प्रभुपाद। हमारे प्रथम गुरु श्रील प्रभुपाद ही हैं। बाकी जितने गुरु हैं, शिक्षा गुरु, दीक्षा गुरु, वो प्रभुपाद के प्रतिनिधि हैं। तो वास्तव में वो आपको मदद ही कर रहे हैं प्रभुपाद को शरणागत होने के लिए। तो जब भी हम ये विचार सुनते हैं शरणागति करना है गुरु को, वास्तव में प्रभुपाद को शरणागति होना है। जब तक शिक्षा गुरु, दीक्षा गुरु प्रभुपाद को प्रतिनिधित्व करेंगे, तब तक ही वो आपके आध्यात्मिक उत्थान के लिए जिम्मेदारी ले सकते हैं, अन्यथा वो आपको आध्यात्मिक रूप से कभी आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। प्रभुपाद हमारे उद्धारक हैं। कोई भी गुरु इस्कॉन में वो केवल और केवल प्रभुपाद के पास ही आपको ले जाते हैं। तो ये बोलना कि गुरु का मतलब ही है श्रील प्रभुपाद।
हम जब भी शरणागति की बात करते हैं, प्रभुपाद के निर्देश को शरणागति, प्रभुपाद के आंदोलन को शरणागति। गुरु की कोई पृथक रूप से सेवा नहीं है, गुरु की सेवा ही है प्रभुपाद की सेवा। तो हम अगर अपने गुरु को प्रसन्न करना चाहते हैं, वास्तव में प्रभुपाद के आंदोलन की सेवा हम करते हैं और प्रभुपाद ही हमारा उद्धार करते हैं। तो इसीलिए जब हम ये सुनते हैं कि किस प्रकार से गुरु के प्रति शरणागत होना चाहिए, वास्तव में प्रभुपाद के ऊपर शरणागत होना चाहिए। अगर आप प्रभुपाद के प्रति शरणागत होंगे, आपके गुरु प्रसन्न होंगे। लेकिन अगर गुरु के ऊपर शरणागत होंगे, प्रभुपाद से संबंध नहीं रहेगा, तो गुरु भी आपको नहीं बचा पाएंगे। इसीलिए Prabhupada centric, Prabhupada consciousness.
Ji, thank you Prabhu ji, Hare Krishna.
Kamal Singh Prabhu.
Hare Krishna Prabhu ji.
हम्म।
ये एक प्रभु जी एक ब्रह्म ब्रह्म ये ब्रह्म तेज और ब्रह्म ज्योति, ये ब्रह्म तेज में जो स- मतलब ये है, ये कर रहा था अपन ब्रह्म ज्योति को भी वो मानते अपन डायरेक्ट ईश्वर को।
हम्म।
वो ब्रह्म तेज शब्द जो आया, ब्रह्म ज्योति शब्द जो आया है, ये सांख्य उसमें मतलब उसमें वो करना होता है इसका, तो मैं इसको समझ नहीं पा रहा हूँ कि ब्रह्म तेज और ब्रह्म ज्योति, ये जो तीसरा इसके श्लोक आया ना।
हाँ। हम्म। वास्तव में ब्रह्म तेज ब्रह्म ज्योति दोनों एक ही बात है। वो क्या होते हैं, भगवान के शक्तियों का प्रकाश है। भगवान की शक्तियों के प्रकाश को बोलते हैं ब्रह्म तेज या ब्रह्म ज्योति। तो जब प्रारंभिक स्तर पे कोई अध्यात्मवादी होते हैं, वो भगवान के तेज को ही भगवान मानने लगते हैं। जैसे कोई गांव में मान लीजिए प्रधानमंत्री का कोई अफसर, कोई अधिकारी गया और वो गांव में कोई सड़क बनवा दे, कोई गांव में कोई बड़ा शौचालय या अतिथि अतिथि गृह या कुछ ऐसा बनवा दे, तो गांव के लोग उसी को ऐसा सम्मान करने लगते हैं जैसे मानो प्रधानमंत्री हो। वास्तव में वो व्यक्ति स्वतंत्र नहीं है, वो तो प्रधानमंत्री की बनाई हुई योजना का केवल पालन कर रहा है। उसी प्रकार से भगवान की अनंत शक्तियां हैं जिनको ब्रह्मज्योति बोला जाता है। भगवान की अंग कांति ब्रह्मज्योति है, ब्रह्म तेज है। अब अध्यात्म में जो नए हैं या जो कम परिपक्व हैं, ऐसे अध्यात्मवादी उसी को भगवान मान लेते हैं और इसीलिए उनको ब्रह्मवादी भी बोला जाता है। लेकिन इससे आगे साक्षात्कार है जहां वो लोग भगवान के मूल स्वरूप को जानते हैं कि नहीं, भगवान के मूल स्वरूप है जो ये सारी शक्ति है, सारे तेज का उत्थान स्थान है, जो उनका मुख्य स्थान है। और उस उस रूप को, उस सच्चिदानंद रूप को वो लोग भगवान की भक्ति के द्वारा पूजा करते हैं। तो वो फिर और उन्नत भक्त हो जाते हैं। लेकिन शुरुआत होती है इसी अध्यात्मवादियों से, जहां वो ब्रह्म तेज को भगवान मानते हैं।
हरे कृष्ण।
यस, अक्रूर प्रभु।
हरे कृष्णा प्रभु जी। प्रभु जी श्लोक नंबर दस का अनुवाद है, लास्ट लाइन इसमें। कुछ दार्शनिकों के अनुसार ये बारहवा व्यापार है, इंद्रिया मान रहे हैं या
हाँ, कुछ लोग मन की गति और अहंकार की गति को एक ही साथ गिन लिए ग्यारह में, कुछ लोग अलग अलग गिने हैं, ग्यारहवा मन और बारहवा अहंकार, तो एक ही बात है। दोनों की गति को या तो अलग अलग कुछ लोग गिनते हैं या एक गिनते हैं, इस तरह जड़ भरत बोल रहे हैं। ठीक है,
ठीक है, हरे कृष्ण।
मंजू माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। प्रभु जी, जैसे कि अ, हम इस्कॉन में आते हैं और हमारे प्रमाणिक गुरु रहते हैं, हमें उसके बारे में बताते हैं। और प्रभु हमारे इस्कॉन के आने के पहले जो हमारे गुरु हैं, अगर वो हमें कभी मिलते हैं या कभी उनसे साक्षात्कार होता है तो प्रभु हमें हमारे मन में कैसी भावना आनी चाहिए उनके प्रति, क्या क्या भाव रहने चाहिए?
देखिए दो चीजें हैं, दो चीजें हैं, एक है गुरु, एक है आध्यात्मिक गुरु, दोनों में अंतर होता है। जैसे आपके स्कूल में जिसने आपको लिखना सिखाया, क्या वो आपके गुरु नहीं है? वो भी आपके गुरु हैं। जिसने आपको साइकिल चलाना सिखाया, वो भी आपके गुरु हैं। जिसने आपको बोलना सिखाया, वो भी आपके गुरु हैं। कई बार लोगों को कई अलग-अलग शिक्षाएं, मानो किसी को कुकिंग करना सिखाया, अचार डालना सिखाया, पापड़ बनाना, वो भी गुरु है। तो सभी तरह के गुरु हैं, लेकिन आध्यात्मिक गुरु एक होता है। वो आध्यात्मिक गुरु हमको भगवान से संपर्क स्थापित कराता है। वो आध्यात्मिक गुरु प्रमाणित परंपरा में आना चाहिए। वो आध्यात्मिक गुरु श्रील प्रभुपाद का प्रतिनिधि होना चाहिए। वो आध्यात्मिक गुरु होते हैं। तो इसके पहले जो कोई गुरु आपको मिले हैं, उन्होंने आपको कुछ ना कुछ जीवन में सिखाया, उनका सम्मान करना चाहिए, प्रणाम करना चाहिए, उनको आदर करना चाहिए, लेकिन वहीं अटक के नहीं रह जा, रह जाना चाहिए। भाई नर्सरी में जिस टीचर ने आपको पढ़ाया वो भी आपके लिए सम्माननीय है, लेकिन आप ये नहीं बोल सकते अब जीवन भर वही नर्सरी वाले टीचर से ही पढ़ूँगा मैं, मैं उसके आगे कभी नहीं बढ़ूँगा। नहीं, अभी आगे भी बढ़ना चाहिए। तो जब प्रमाणित गुरु, आध्यात्मिक गुरु का आश्रय मिल जाता है, प्रभुपाद का आश्रय हमको मिल गया है, तो उसके बाद शिक्षा हमको इधर उधर लेने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन सम्मान हमको सारे गुरुओं का करना है, जिन्होंने भी हमारे जीवन में किसी न किसी प्रकार से मदद की है, उनको हमको सम्मान करना चाहिए। ठीक है, रेखा माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी। प्रभु जी संस्कृति को दोबारा समझाइए।
संस्कृति मतलब क्रम, जैसे सुबह शाम रात, फिर दोबारा से आती है सुबह शाम रात, सुबह शाम रात, ये अविरत क्रम चलता रहेगा। जिस प्रकार से गर्मी बरसात सर्दी, गर्मी बरसात सर्दी, सर्दी, गर्मी बरसात सर्दी, ये क्रम चलता रहेगा। उसी तरह क्रम, कर्मों का जो क्रम है, हमने कर्म करे, उसका फल हमको मिला, फिर संस्कार के बीज गए, फिर उन बीजों के कारण हम फिर कर्म करें, फिर उसका फल मिला, फिर उसके बीज गए, फिर हमने कर्म किया। ये कर्म बंधन का जो क्रम है, इसको संस्कृति कहते हैं।
जो बार बार हमें भौतिक संसार में फंसा करके रखती है।
मीन्स अलग अलग योनियां जो जिसमें हम जा रहे हैं वो वो सारा क्रम एक ही इसमें।
हाँ, अलग अलग योनियां, अलग अलग शरीर, एक शरीर के भीतर के भी जो क्रम है, जन्म मृत्यु जरा व्याधि इत्यादि, इन सबको संस्कृति बोलते हैं। यानी कर्म बंधन का जो अविरत कर्म क्रम है, इसको हम संस्कृति बोलते हैं।
जी, हरे कृष्ण।
अमित प्रभु।
हरे कृष्ण प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी, पांचवें श्लोक में ये बताया है कि श्री भक्ति विनोद ठाकुर ने कहते हैं, माया वशे याच वैसे खाच हबु डबू भाई, मेरे भाई आत्मा माया के अधीन है।
हम्म
प्रभु जी, आत्मा माया के अधीन है कि शरीर माया के अधीन है?
हम्म। देखिए, शरीर तो निष्क्रिय है, शरीर तो मरा हुआ है। शरीर को चलाने वाला कौन है? आत्मा है। अब आत्मा यद्यपि भगवान की परा प्रकृति है, वो माया शक्ति से ज्यादा बड़ी शक्ति है, लेकिन अभी आत्मा ने अपने आप को शरीर मान लिया है, इसलिए वो माया के अधीनस्थ हो गई है। वास्तव में माया इतनी शक्तिशाली है कि आत्मा इतनी शक्तिशाली है कि माया कभी उसको ढक नहीं सकती, लेकिन आत्मा ने अपने आप को शरीर मान करके माया के अधीनस्थ अपने आप सौंप दिया है। जैसे मानो कोई हट्टा कट्टा पहलवान एक छोटे से बच्चे को बोले कि अरे अब तो मैं आपके अंडर रहूंगा, आप मुझे जो बोलोगे वो मैं काम करूंगा, जरूरत नहीं है। लेकिन इसी को तो भ्रम बोलते हैं, इसी को तो माया, जो साक्षात नहीं है, असत्य को सत्य मानना, यही बात तो माया है। तो ये शरीर को अपना अस्तित्व मान लेना, शरीर को ही अपनी पहचान मान लेना, ये आत्मा के लिए सबसे बड़ा भ्रम है। और इसी क्रम में माया के वशीभूत आत्मा हो जाती है। और हबू डूबू मतलब कभी डूबता है, कभी पानी के बाहर आता है, इस तरह स्थिति हो जाती है। और संस्कृति क्रमबद्ध रूप में यहाँ पर कष्ट भोगता रहता है। ठीक है। अर्चना प्रिय प्रेयसी माता जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। प्रभु जी, कल हम एक लड़के से बात कर रहे थे तो उन्होंने काफी अपने प्रॉब्लम्स शेयर किए और पूछ रहे थे। और आज जब ये सुना आज का क्लास, तो मन के बारे में हमारी काफी चर्चा हुई। तो जैसे भगवत गीता में भी बताया गया है कि स्थित प्रज्ञ जो व्यक्ति है वह भगवान को पसंद है। तो प्रभु जी, इस बात को वैसे तो हमने हमारे स्तर पे उनको समझाया है बहुत कुछ और वो सेटिस्फाइड भी हो गए, लेकिन मैं आपसे विनती करती हूँ कि आप इस पे प्रकाश डालें थोड़ा सा।
देखिए, मन को स्थित प्रज्ञ करने के लिए अभ्यास जरूरी है। जैसे कोई व्यक्ति शरीर का अभ्यास करता है तो एकदम से बड़ी बड़ी क्रियाएं नहीं करता है, पहले छोटे छोटे प्रयास करता है। जैसे मानो वेट लिफ्टिंग है, पहले दस किलो पंद्रह किलो उठाता है, फिर बीस किलो उठाता है, पच्चीस किलो उठाता है, धीरे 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 करके डेढ़ सौ किलो तक उठा लेता है। कहने का अभिप्राय, धीरे धीरे प्रयास करने से कोई भी चीज की सिद्धि होती है। अब मन को सिद्ध प्रज्ञ करना है, कैसे किया जाए? हरिनाम जप के माध्यम से। जब हम जप करने बैठते हैं, मन इधर उधर भागता है, फिर उसको खींच करके दोबारा हरिनाम के ऊपर लेकर के आते हैं, फिर भागता है, फिर खींच करके हरिनाम के ऊपर लेकर के आते हैं। ये अभ्यास प्रतिदिन करने से मन धीरे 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 संतुलित होता है, मन धीरे धीरे एकाग्र होता है। और फिर आप देखेंगे चलते फिरते कोई भी क्रिया करते मन संतुलित रहेगा, स्थित प्रज्ञ रहेगा, सुख दुख में समभाव रखेगा, मान अपमान में समभाव रखेगा, कोई भी प्रतिकूल परिस्थिति में एक तरह से संयमित रहेगा। तो इस प्रकार से मन को संयमित करने के लिए हरिनाम जप बड़ा आवश्यक है। तो हम इस तरह से प्रैक्टिकल एप्लीकेशन लोगों को बता सकते हैं कि आप अगर हरिनाम का जप करेंगे, अपने आप मन आपका संयमित हो जाएगा। यद्यपि हरिनाम जप का फल केवल मन को संयमित करना नहीं है, हरिनाम जप के माध्यम से तो हम भगवत प्रेम प्राप्त करते हैं, लेकिन ये मन इंद्रियों का संयम अपने आप हरिनाम के माध्यम से हो जाता है। तो इस तरह उपलब्धि हम लोगों को बता सकते
जी प्रभु जी।
हैं। अर्जुन प्रभु,
हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। प्रभु जी वैसे तो मुझे आंसर मिल गया है, पर फिर भी मैं पूछ रहा हूँ कि जैसे अ, अभी आपने बताया कि हमको मन को पुश करना पड़ता है कभी कभार, मतलब हमको बहुत लो भी कर देता है। जब हम मन को पुश करने जाते हैं तो जैसे आपने बताया कि mind is the king of all senses, तो हम उसके अंडर में आ जाते हैं। मतलब जब हम पुश करने का प्रयास करते हैं तो वो पुश भी हम नहीं कर पाते कभी कभार, तो हम उधर ही मतलब उसमें ही हम फिर कभी कभी अपना इंथुसियाज्म भी लूज कर देते हैं।
देखो गुरु महाराज बोलते थे, भक्ति is not for weakling. भक्ति जो है कमजोर लोगों के लिए नहीं है। आपको थोड़ा तो दृढ़ता रखनी होगी। अगर दृढ़ता नहीं है, प्रभुपाद बोलते थे without determination one is an animal. हम वास्तव में पशु हैं। मनुष्य होना मतलब दृढ़ता होनी चाहिए। मन हमेशा विपरीत जाने का प्रयास करेगा, लेकिन मन को संयमित करना आपका काम है। आपको अच्छा लगे ना लगे, भक्ति में आपको संयमित रहना है। हमेशा हर दिन अच्छा नहीं होता है, हर दिन एक बराबर नहीं होता है, हर दिन उत्साहपूर्ण नहीं होता है। कई दिन अच्छे होते हैं, कई दिन कठिन होते हैं। हमको उस प्रक्रिया में अपने मन को खींचना पड़ेगा कि नहीं, मन नहीं हो रहा है फिर भी मैं अपनी सेवा करूंगा, फिर भी मैं अपना हरिनाम का जप करूंगा, फिर भी मैं भागवत पढ़ूंगा, मेरा मन है चाहे नहीं है, मैं करूंगा।
लेकिन एक गारंटी जरूर है कि जब आप करोगे तब आपका मन अपने आप संतुष्ट होगा। माला उठाने का मन नहीं करेगा, लेकिन जब माला जप करने लगोगे, जब सोलह माला कंप्लीट हो जाएंगी समय पर, सुबह सुबह आपका मन अपने आप संतुष्ट होगा। भागवत पढ़ने का मन नहीं करेगा, लेकिन जब भागवत उठा लोगे, आधा एक घंटा पढ़ लोगे, उसके बाद मन बोलेगा हाँ हाँ अच्छा किया। नहीं पढ़ते तो बुरा लगता। उसी प्रकार सेवाओं में मन नहीं करेगा, लेकिन फिर भी सेवा करोगे, सेवा करने के बाद मन बोलेगा हाँ अच्छा किया। तो मन एक छोटे बच्चे की तरह है। बच्चों के साथ जिनका अभ्यास है उनको पता है, जब भूखे होते हैं बच्चे खाना नहीं खाना चाहते, भूख लग रही है उनको, फिर भी खाना नहीं खाना चाहते। फिर माता पिता जबरदस्ती खाना खिला देते हैं, किसी लोभ के कारण या पकड़ करके जैसे भी खिलाएं। जब उनको खाना मिल जाता है, पेट में जब भोजन जाता है, उनको ही अच्छा लगता है, बोलते हैं हाँ मेरे को भूख लगी थी। तो बच्चों को उनके स्वयं के हित का ज्ञान नहीं रहता है, उनको कई बार थोड़ा सा पुश करना पड़ता है। तो मन को पुश करना हमारा कर्तव्य है, ये दृढ़ता हमारी भक्ति में आवश्यक है। अगर हमेशा मन की बात सुनेंगे तो फिर हमारा पतन हो जाएगा, हम भक्ति में अपना उत्साह खो देंगे और दोबारा उठाना बड़ा मुश्किल है। जैसे कि कल his holiness Chandramouli Swami महाराज बता रहे थे, आप एक दिन जप मत कीजिए, आपको समझ में आएगा क्या हो रहा है गड़बड़। दो दिन मत कीजिए, आपके मित्रों को समझ में आने लगेगा क्या गड़बड़ हो रही है। तीन दिन मत कीजिए, पूरी दुनिया को समझ में आने लगेगा ये गड़बड़ हो रही है कुछ इसके साथ, इसका मन असंतुष्ट है। अब आप सोचिए, पूरी दुनिया को ये फर्क दिखने लगता है, तो हम ऐसे मूर्ख क्यों बने? हम अपनी भक्ति को किसी भी अस्थायी वस्तु, अस्थायी सिचुएशन के लिए कभी भी रोकना नहीं चाहिए। मन हो नहीं हो, कंटिन्यू करना है। और जब हम कंटिन्यू करेंगे, अपने आप वो सेटिस्फेक्शन, वो इंस्पिरेशन, वो एंथुसियाज्म अपने आप आप अनुभव करेंगे। ठीक है?
जी Prabhu ji, thank you so much Prabhu ji. ये मेरा तो एक्सपीरियंस है कि मतलब ये आपने सही बोला कि जब हम मन, वो काम कर लेते हैं ना तब मन सेटिस्फाई हो जाता है कि अच्छा वो काम कर लिया, तो सुबह जल्दी उठना सब लेके। Thank you Prabhu ji.
इसलिए ब्राह्मण कौन है? ब्राह्मण मतलब जो दूरदर्शी है। कभी भी कोई क्रिया होती है ना, उसका रिजल्ट के बारे में चिंतन मनन करा करो। अच्छा, मैं आज पूरा दिन पड़ा रहूंगा, कुछ नहीं करूंगा, तो मुझे कैसा लगेगा? बहुत बुरा लगेगा। तो मैं क्यों करूं? नहीं, चलो उठकर मैं भगवान की सेवा करता हूं। और जब मैं पुस्तक वितरण पे जाता हूं तब मुझे कैसा लगता है? जब मैं मंदिर में जाता हूं तब मुझे कैसा लगता है? जब मैं भागवत पढ़ता हूं तब मुझे कैसा लगता है? रिजल्ट पे चिंतन करा करो। ये होता है ब्राह्मण दूरदर्शी। ये क्रिया करने से मुझे क्या फल मिलेगा, इसीलिए मुझे दृढ़ता से कर लेना चाहिए। चाहे अभी मुश्किल लग रही है, अंत में सुखदाई है।
और ये क्रिया हो सकता है अभी सुखदाई लग रही हो, लेकिन अंत में मुझे ग्लानि होने वाली है, तो मैं ऐसा काम करूँ ही क्यों जिससे मुझे बाद में ग्लानि हो। ये दूरदर्शिता हमारे लिए बड़ी आवश्यक है।
जी Prabhu, thank you so much.
Praful Prabhu.
तो हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम। प्रभु ये जो अपना जो अनर्थ निवृत्ति को लेकर जो माधुर्य कादम्बरी में आगे था, जिसमें स- जो स- सातवां जो अपराध है, नाम के बल पर पाप करना, उसको सबसे ज्यादा अ, मतलब वो बताया गया है।
हम्म।
इसको लेके प्रभु ये समझ में नहीं आया कि नाम के बल पर पाप करना।
नाम के बल पर पाप करने का अर्थ है, जैसे मानो कोई बहुत बड़े जमींदार का, बहुत बड़े अमीर व्यक्ति का लड़का है, वो क्या करता है, सोचता है मेरे पिताजी बहुत अमीर है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। वो जा करके किसी को भी अपराध कर देगा, किसी को भी अपमान कर देगा, किसी के साथ भी लड़ाई कर लेगा, लेकिन पिता उसके इस व्यवहार से प्रसन्न नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि अगर वो एक बड़े पिता का लड़का है तो उतनी जिम्मेदारी भी उसकी है कि वो उसी तरह व्यवहार करे। उसके पिता ने जो सम्मान कमाया है अपने आदर्श चरित्र से कमाया है। उसी प्रकार से जो भगवत नाम का जप करते हैं, कई बार ऐसा सोचते हैं अरे हम तो भगवान का जप कर रहे हैं, हम कोई भी काम कर सकते हैं, पाप करेंगे भगवान नाम तो उसको क्षय कर देगा। एक हरिनाम में इतनी शक्ति है कि करोड़ों करोड़ों पापों को क्षय कर सकता है। तो मैं चाहे पाप करूँ, कुछ भी करूँ, हरिनाम का जप तो मैं कर ही रहा हूँ, तो बैलेंस हो जाएगा। ये बड़ी मूर्खता है। हरिनाम इससे अप्रसन्न हो जाता है, हरिनाम प्रभु इससे रुष्ट हो जाते हैं कि अरे तुम मेरे नाम का जप कर रहे हो तो मेरे जैसे आदर्श भी रखो, मेरे भक्तों जैसा व्यवहार करो। तुम पाप करोगे तो मेरे ऊपर ही बदनामी होगी। इसीलिए सप-, सप्तम अपराध बड़ा बड़ा भयंकर है, क्योंकि इससे हरिनाम प्रभु हमारे ऊपर कृपा करना बंद कर देते हैं। कह रहे इसको, इसको मदद करने का कोई लाभ नहीं है, ये तो दोबारा से जाकर के पाप करेगा। जैसे कुंजर सोचवत, हाथी का स्नान। हाथी एकमात्र एक जानवर है जिसकी सूंड से वो बिल्कुल हैंड शावर बात ले सकता है, पूरा अच्छे से नहाता है, लेकिन फिर आकर के मिट्टी में लोट लगाता है। उसी प्रकार से अगर हम बार-बार हरिनाम का आश्रय लें, फिर बार-बार जाकर के पाप करें, ये ठीक नहीं है। ये हरिनाम प्रभु को बड़ा रुष्ट कर देता है। इसीलिए हरिनाम करने के साथ-साथ हमको प्रभुपाद जी ने निर्देश दिया है चार नियम का पालन करने के लिए। हम दीक्षा के समय सोलह माला का तो प्रतिज्ञा लेते हैं, चार नियम का ही प्रतिज्ञा लेते हैं, क्योंकि अगर हम चार नियम का दृढ़ता से पालन करें तो फिर पाप हमको स्पर्श नहीं कर सकता, और इस, इस तरह से फिर हरिनाम हमारे ऊपर कृपा करते हैं। लेकिन हरिनाम करते करते चार नियमों का खंडन करेंगे तो फिर हरिनाम हमारे ऊपर कृपा नहीं करेंगे। जैसे कई लोग बोलते हैं प्रभु जी हम भक्ति तो कर लेंगे लेकिन हम चाय नहीं छोड़ेंगे। नहीं, हरिनाम कृपा नहीं करेगा।
प्रभु जी हम भक्ति कर लेंगे लेकिन प्याज लहसुन हमसे नहीं छूटती है, नहीं, हरिनाम कृपा नहीं करेंगे। आप ये मत सोचिए कि मैं एक तरफ तो बहुत हरिनाम करूंगा और एक तरफ थोड़ी बहुत गंदी आदत है तो क्या हुआ, ये तो अपने आप हरिनाम मिटा देगी। नहीं, हरिनाम अच्छे से अगर लाभ उठाना है तो ये पाप कर्मों से हमको मुक्त होना पड़ेगा, नहीं तो फिर होगा नाम के बल पर पाप करना। मैं नाम कर रहा हूं, मैं कुछ भी कर सकता हूं, ये अपराध है।
Thank you Prabhu.
ठीक है, अभी चार प्रश्न और हैं, आप लोग लिख के रखिए, फिर कल चर्चा करते हैं। हरे कृष्ण।
Hare Krishna.
Prabhupada की जय, समवेत भक्त वृंद की जय।